आप देख रहे हैं एमएनएस NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार दर्शकों, यह एमएनएस न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS NEWS TV. मैं हूं आपके साथ सेजल। तो आइए देखते हैं आज की कुछ खास खबरें। एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस की ओर। सीएम योगी बोले, सर्द रातों में कोई भी खुले में न सोए, अधिकारियों के साथ की समीक्षा बैठक। संसद की सुरक्षा में चूक जरूर हुई, मगर इसके पीछे कारण है देश का सबसे बड़ा मुद्दा बेरोजगारी। राहुल गांधी। नड्डा बेलगावी महिला मामले का राजनीतिकरण कर रहे हैं सिद्धारमैया। आइए देखते हैं खबरें विस्तार से। सीएम योगी बोले, सर्द रातों में कोई भी खुले में न सोए, अधिकारियों के साथ की समीक्षा बैठक। यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने अधिकारियों को हिदायत दी है कि सर्द रातों में कोई खुले आसमान तले न सोए। उन्होंने कहा कि जो भी सड़क किनारे खुले में सोता मिले उसे रैन बसेरों में लाया जाए। रैन बसेरों में ठहरने के बेहतरीन इंतजाम होने चाहिए। मकर संक्रांति पर गोरखनाथ मंदिर में लगने वाले ऐतिहासिक खिचड़ी मेले में आने वाले श्रद्धालुओं को भी उनकी आवश्यकता के अनुसार रैन बसेरों में व्यवस्थित किया जाए। सभी रैन बसेरों में पर्याप्त संख्या में बिस्तर व कंबल का इंतजाम हो। साफ सफाई का भी पूरा ध्यान रखा जाए। साथ ही यदि किसी के पास भोजन की व्यवस्था नहीं हो तो उसे भोजन भी उपलब्ध कराया जाए। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने सड़कों को पूरी तरह अतिक्रमण मुक्त करने की हिदायत देते हुए कहा कि स्ट्रीट वेंडर्स का सुव्यवस्थित पुनर्वासन भी सुनिश्चित किया जाए। स्थान चयनित कर उन्हें पुनर्वसायित किया जाए ताकि उसके कारोबार पर असर न पड़े। सीएम योगी ने शहर को स्वच्छ और सुंदर बनाने के लिए निर्देशित करते हुए कहा कि नगर निगम खाली प्लॉटों में गंदगी की भी सफाई करे। उन्होंने कहा कि गंदगी दूर रहेगी तो आजमन बीमारियों से भी बचे रहेंगे। आइए बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। सांसद की सुरक्षा में चूक जरूर हुई, मगर इसके पीछे का कारण देश का सबसे बड़ा मुद्दा बेरोजगारी। राहुल गांधी। संसद की सुरक्षा में हुई चूक के मामले में सियासी सरगर्मी बढ़ती जा रही है। विपक्षी दलों की तरफ से इस मामले में सरकार को घेरा जा रहा है। इस मामले में आरोपियों को कस्टडी रिमांड में लेकर पूछताछ की जा रही है। इस बीच कांग्रेस नेता राहुल गांधी का इस मामले में बड़ा बयान आया है। उन्होंने कहा कि इस घटना के पीछे बेरोजगारी और महंगाई के मुद्दे को जोड़ दिया है। इससे पहले कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने संसद की सुरक्षा चूक मामले में गृहमंत्री अमित शाह से सदन में जवाब मांगा था। वो अब राहुल गांधी ने इस मामले में कहा कि सांसद सुरक्षा में हुई चूक के पीछे सबसे बड़ा कारण बेरोजगारी और महंगाई है। प्रधानमंत्री मोदी की नीतियों के कारण देश के युवाओं को रोजगार नहीं मिल रहा है और इसके पीछे कारण बेरोजगारी और महंगाई है। आइए बढ़ते हैं अगले खबर की ओर।
नड्डा बेलगावी महिला मामले का राजनीतिकरण कर रहे हैं सिद्धारमैया। कर्नाटक के मुख्यमंत्री सिद्धारमैया ने शुक्रवार को राज्य के बेलगावी शहर में एक मां को सड़कों पर नग्न घुमाए जाने की भयावह घटना का राजनीतिकरण करने के लिए भाजपा अध्यक्ष नड्डा की आलोचना की। उन्होंने कहा कि भाजपा शासन के तहत कर्नाटक में महिलाओं के खिलाफ हिंसा के कई मामले देखे गए, लेकिन नड्डा उन सभी को भूल गए हैं। मुख्यमंत्री ने कहा, दुर्भाग्य से नड्डा बेलगावी घटना का इस्तेमाल राजनीति के लिए कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि बेलगावी की घटना बेहद निर्दयी है। मुख्यमंत्री ने कहा, यह शर्मनाक है कि भाजपा अध्यक्ष नड्डा राजनीतिक लाभ के लिए ऐसी घटना का राजनीतिकरण कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि जैसे ही बेलगावी घटना सामने आई, कर्नाटक के गृह मंत्री जी परमेश्वर और महिला एवं बाल कल्याण मंत्री लक्ष्मी हेब्बालकर ने पीड़िता के घर जाकर न केवल उससे सांत्वना दी बल्कि मुआवजा भी दिया। मुख्यमंत्री ने कहा, पुलिस ने 24 घंटे के भीतर अपराधियों को पकड़कर सलाखों के पीछे डाल दिया है। मैं खुद जांच पर नजर रख रहा हूं। हमारी सरकार दोषियों का सख्त सजा देकर यह सुनिश्चित करने के लिए प्रतिबद्ध है कि ऐसे अमानवीय कृत्य न हो। मुख्यमंत्री ने कहा, हालांकि अब नड्डा ने अचानक टिप्पणी की और घटना के 4 दिन बाद इस मामले को उछालने का उनका प्रयास पीड़ित के लिए वास्तविक चिंता की बजाय राजनीतिक मकसद का संकेत देता है। अब आप हमारे चैनल को आपके मोबाइल पर भी देख सकते हैं। मोबाइल ऐप पर देखने के लिए Play Store MNS news TV app से डाउनलोड करें। इंस्टा, हाइक, ट्विटर, कुक, फेसबुक और कई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर हमारा चैनल उपलब्ध है। आप इसे यूट्यूब पर भी देख सकते हैं, आप इसे लाइव भी देख सकते हैं www.mnsnewstv.com पर। अब वक्त तो चला है दर्शकों ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देखिएगा देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। बने रहिए MNS NEWS TV पर। नमस्कार।
ये है एमएनएस न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं एमएनएस न्यूज।